सुबह से हम बाहर निकल गए थे तो अभी हम नाश्ता करने जा रहे हैं यहाँ पर। देखते हैं, क्योंकि बहुत ही सुबह मॉर्निंग में तो ये होटल आ गई है। How are you beautiful people आप सब कैसे हैं? मैंने शुरुआत में इंट्रोडक्शन दे दिया है कि हम बहुत अर्ली मॉर्निंग सुबह अर्ली पाँच बजे, साढ़े पाँच बजे निकल गए थे। तो साढ़े आठ बजे तीन घंटे सफ़र करने के बाद हम नाश्ता के लिए एक होटल पर पहुँचे। तो सबसे पहले बहुत ज़्यादा ठंडी है तो मैंने गरम सोल है वो पहनी है और ये हमारा नाश्ता आ गया है और ये गर्म पानी है। मास्क तो उतारना ही पड़ता है जब हम बाहर जाए तो। तो मैंने ऐसे पहले गरम गरम पानी पिया, फिर गरम गरम चाय पी रही हूँ। आप समझ सकते हैं कि सुबह सुबह बहुत ज़्यादा लंबी Long Drive पे हम जाते हैं तो हमें कितनी सुस्ती रहती है उड़ाने के लिए। मैंने चाय पी, हैंड सैनिटाइज़ किए और फिर मैंने इडली, सांभर और वड़े का नाश्ता किया, जो कि कर्नाटका में हर जगह पर मिल जाता है। आप सब बताओ, आप सबने क्या नाश्ता किया है? फिर दूसरे ने, दूसरी प्लेट मैंने पूरी की खाई है, जिसमें दो पूरी आती है और साथ में सागू मिलता है, जो कि मैंने नहीं खाया क्योंकि वो हमारे यहाँ नॉर्थ के हिसाब से आलू पूरी नहीं होती, पर वो रेगुलर कद्दू की सब्ज़ी होती है उसके साथ। और ये स्वीट सीरा है जो मैं आपको खिला रही हूँ, सबको खिला रही हूँ, आप भी खा लीजिए, क्योंकि आज पूरे दिन हमें बाहर घूमना है। ये एक नेचर ट्रिप है, बाहर घूमते रहना है। फिर नाश्ता कर लेने के बाद ऐसे मैं चल के रोड के ऊपर आ गई और अपनी टैक्सी में वापस बैठ गई। जी हाँ, बिल्कुल मैं टैक्सी में सफ़र कर रही हूँ और ऐसे बैठी हूँ और इस वक्त मैं बिल्कुल अकेली थी। जो मेरी पार्टनर थी वो पीछे की साइड चलती हुई आ रही थी और ये जगह पर हम पहुँच गए जहाँ पर इतने सारे वृक्ष हैं। Nature Love है ये और लव नेचर है ये। Save nature and nature save you, ये जो हम बातें बोलते रहते हैं, कम हम उसका फ़ायदा उठाने चले जाते हैं पर हम उसकी केयर नहीं करते। खास करके मैं तो बहुत कम करती हूँ। तो मुझे ये सारे वृक्ष पेड़ बहुत अच्छे लग रहे हैं। मैं घूम रही हूँ यहाँ वहाँ पर, लोग थे पर इतने भी ज़्यादा नहीं थे और मास्क पहनने के बाद घूमना तो बहुत ही दुष्कर लग रहा था। और घूमते घूमते हम यहाँ पर आ जाते हैं एक कच्ची सड़क के ऊपर और यहाँ पर एक बहुत बड़ा झरना यानी कि पानी रिवर जैसा जा रहा था और बारिश का मौसम था तो हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी। और फिर मैंने ये।
तो ये गन्ने का जूस किस किस का फेवरेट है? शुगर केन जूस मेरा तो बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, वो पिया। और ये हम मंदिर में एक टेंपल में विज़िट की तो वहाँ पर कुछ ट्रेडिशनल ड्रामा ऐसे चल रहा था। तो उसकी भी कुछ क्लिप्स मैंने ले ली, पर उसकी आवाज़ रिकॉर्डिंग नहीं की, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाती। तो ऐसे खेल रहे थे। They are playing a traditional drama. ऐसे ट्रेडिशनल ड्रामा की तरह वो कुछ लोग इधर उधर जंप लगा रहे थे और बाकी सब देख रहे थे और वीडियो शूट कर रहे थे उसका। ये एक जय बजरंगबली का एक टेंपल है, मंदिर है, वहाँ पर मैंने विज़िट किया और ऐसे लाइन में खड़े होकर दर्शन किया। दर्शन करने ले, कर लेने के बाद ये मुझे प्रसाद मिला और ये टीका भी लगवाया ऐसे। तो ये श्रावण मास चल रहा है, पवित्र महीना है, तो इसके अंदर हमें एक बार जंगल में ज़रूर जाना चाहिए, जहाँ पर वृक्ष पेड़ है उसे मुलाकात करनी चाहिए। ये बड़ा वाला बनियान ट्री है, एक बहुत बड़ा ट्री है, वृक्ष है, जिसके आसपास मैंने घूम घूम के ऐसे शूट किया। कहीं सालों पुराना होता है ये, और एक में से दूसरा पेड़ बन जाता है ये ऐसे, और उसकी भी लंबी लंबी डालियाँ ब्रांचेस ऐसे वापस नीचे आ जाती है और इसे पकड़ के हम झूला भी झूल सकते हैं। और ये है वाटरफॉल। मोबाइल पड़े नहीं, बस ये ध्यान रख। तो आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ी नदी है और वहाँ पर हम ऐसे ऐसे बातें कर रही थी, मगर इतनी आवाज़ आ रही थी कि फिर मुझे वॉइस थ्रो करना पड़ा। ऐसे कुछ लोग बैठे हुए थे, पर मैंने ज़्यादा रिस्क न लेते हुए बहुत अंदर नहीं गई, ऊपर ऊपर से ही शूटिंग मैंने किया है। वहाँ पर एक आध घंटे के बाद मैं वापस कार में बैठ जाती हूँ। दूसरी दूसरी लंबी सफ़र करके एक और टेंपल जहाँ पर है स्वयंभू नाग देवता प्रगटाई, ऐसा कुछ टेंपल का नाम था। तो ये स्वयंभू नागप्पा मीन्स स्नेक का मंदिर था, सांप का। यहाँ बड़े बड़े पत्थर थे, यहाँ खुद ब खुद वो प्रकट हुए थे। तो ये एक बहुत ही बड़ा मंदिर है जहाँ पर मैंने दर्शन किए और मैं इधर इधर घूम रही हूँ। वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा वृक्ष पेड़ थे, बड़े बड़े थे और सालों पुराने थे। और यहाँ पर से पत्थर पे चलते हुए मंदिर के आसपास का एरिया है वो मैं घूम रही हूँ।
और ये बारिश का मौसम था तो थोड़ा थोड़ा बारिश शुरू हुआ और फिर अटक गया, इसलिए हम यहाँ पर बैठे और यहाँ सामने बहुत सारे गोट्स यानी कि भेड़ बकरियाँ और गाय है वो पानी पीने आती है, जो शायद कैमरा में ठीक से नहीं पकड़ पाई। ऐसे यहाँ पर ये एक अद्भुत अवर्णनीय दृश्य है। इसे हम देखते ही जो मज़ा आती है वो शायद पिक्चर में ना भी आए, पर यहाँ बैठने में एक अपने आप में बहुत खुशनुमा दिल को भर देता है, दिल में भर देता है। और ये नाग टेंपल है, स्नेक का मंदिर, आप देख सकते हैं ये सुवर्ण का है, स्वर्ण का। और ये अंदर एक हनुमान जी का मंदिर और ये उस गणेश है। और वापस में गाड़ी में बैठ जाती हूँ और यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ऐसे मौसम था कि ट्रैवल करना बहुत अच्छा लग रहा था। फिर एक और रेस्टोरेंट हम पहुँच जाते हैं खाना खाने के लिए। तो ये हम यहाँ पर वेटिंग में बैठे थे काफ़ी देर तक। ये बहुत ही ट्रेडिशनल रेस्टोरेंट है, ऐसे झोपड़ी हट बनाया है और उसके अंदर हमें खाना मिलता है। और ये बहुत ही ट्रेडिशनल साउथ इंडियन फूड है। तो यहाँ पर केले के पत्ते के ऊपर ऐसे पहले वो दे जाते हैं, उसके अंदर कुछ रिचुअल्स करना है, यानी पानी से इसको धोना है, वॉश करना है। वैसे तो ये काफ़ी फ्रेश लग रहे थे। उसके ऊपर ऐसे पानी छिटकना है और इसको बाहर गिराना है और फिर ऐसे वेट करना है खाने खाने के लिए। घी लेकर आ गया, पूरन पूरी और घी हमें परोसा सबसे पहले स्वीट। ये कुछ स्पेशल डिश हमने ऑर्डर की थी, तो वहाँ का जो साउथ इंडियन था उसने ऐसे करके दी। ये मिर्ची की भजी बड़ी वाली, और ये ऐसे वेटर है वो पूछ पूछ के देता है। ये कुछ सलाद आया है और ये कुछ स्वीट आई है, पापड़ आया है और ये तीन चार तरीके की सब्जी है और एक लस्सी भी देता है, पर मैंने नहीं पी, दही लस्सी वो भी सब था। और ये मूंग का कुछ बहुत सारी चीज़ें थी। और ये प्लास्टिक का कवर हैंड ग्लो पहन के वो हमें खाना देते हैं। तो ऐसे लास्ट में मैंने दाल और चावल खाए। और वहाँ पर खाना खाने के बाद आइसक्रीम खाते हैं या तो चाय पीते हैं। तो मैं चाय लवर हूँ, टी लवर, आप क्या पीते हैं खाना खाने के बाद? तो ये ठंडी की मौसम में चाय ज़्यादा अच्छी लगती है। और ये मंकी, हम जहाँ खाना खा रहे थे वहाँ मंकी आ गया तो डर लग रहा था, तो वो बैठा बैठा हमें देख रहा था और जब मैंने उसका शूटिंग किया तो वो भाग गया ऐसे।
और यहाँ पर ऐसे बड़े बड़े पत्ते, वृक्ष, पेड़ लगा हुआ था, वहाँ पर हमने खाना खाया था। तो ऐसे यहाँ पर एक शॉप भी थी जहाँ पर आपको उस मैसूर को, मैसूर के आसपास आने वाली सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। वहाँ की कुछ सिल्क साड़ियाँ, ये वो, और ये जो छोटे छोटे बर्ड्स होते हैं उसके घोंसले भी मिल रहे थे। और ये खाना खाने के बाद हम वापस चल पड़ते हैं ऐसे। तो ऐसे हम फिर से गाड़ी में बैठ गए और यहाँ से हम आगे बढ़ रहे हैं कि जब यहाँ से हमें मेट्रो में जाना था आगे के लिए तो मेट्रो की बस आ गई है और फिर थोड़ा सा इधर उधर घूमा। फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। Keep watching, keep smiling, take care and bye bye.